हलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के 5 सबसे चोटे जानुरों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियो नमबर 5, बी हमिंग बर्ड हमिंग बर्ड को गुंजन पंची के भी नाम से आना जाता है यह पंची दुनिया के सबसे चोटी पंचीों में से एक है इस पंची का नाम इसके गुंगुनाने की वज़े से पड़ा है अमीरिका में करीब 300 से भी जादा प्रजादियां इन पंचीों की पाई जाती है और वो भी कई रंगों में नर पंची मादा पंची से ज़्यादा रंगीर होती है सबसे छोटी हमिंग बड का साइज 2.25 इंच है यह पंची 70 किलोमेटर प्रती घंटे के रफ्तार से उड़ सकती है और इनका दिल एक मिनट में करीब 1200 बार धड़ाता है नमबर फोर किट हॉग नोस बैट यह चमगादर दुनिया के सबसे छोटे चमगादर पजातियों में से एक है और कही जगां इसे बंबल भी बैट नाम से भी जाना जाता है यह पस्चिमित थाइलेंड के नदियों के किनारे बने चूना पत्तर गुफाओं में पाया जाते है इनकी लंबाई केवल 30-40 मिलिमीटर और इनका वजन केवल देड़ से 2 गराम तक का होता है नमबर 3 सिलिंडर ब्लाइंड सनक यह दुनिया के सबसे छोटे साप माने जाते हैं इनकी लंबाई लगबग 4.3 इंच होती है यह साप उत्तर और दच्चिड अमीर का अफरीका और इसिया में पाया जाते हैं यह काफी हद तक अर्थ वर्म के तरह दिखाई देते हैं पर रंगों के मामले में उनसे अलब होते हैं यह गुलाबी और बूरे रंगे होते हैं और कई जगाओं पर तो काले रंगे भी पाया जाते हैं इनका नाम इनकी पतले सरीर और लंबी बौडी के वज़े से रखा गया है और साथी साथ यह देख ने सकते हैं यानि कि यह अंधे होते हैं इसलिए इनका नाम सिलेंडर ब्लाइंड स्नैक रखा गया है नमबर टू पैडो सिप्रिस यह मचली दुनिया के सबसे छोटी मचली है यह दच्छडपूर एसिया दीपो की दलदलो और नदियों में पाया जाती है इनकी लंबाई केवल 7.9 mm होती है इनकी बारे में बस इतना ही नमबर वन पैडो फ्रीन अमांसिस पैडो फ्रीन दुनिया के सबसे छोटे मेड़ होते है यह केवल 0.3 इंच के होते है इस मेड़ की प्रजाती को अगस 2009 में लुसियाने स्टेट यूनियरसिटी के पूरू चिकित्सक क्रिश्टिफर आइंस्टीन और उनकी प्यस्डी के छात्र एरिक रिटमेयर ने खोजा था कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रू बता है और ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्ट वीडियो में झाल झाल मिलते हैं चैनल